Israel Hamas युद्ध जब से शुरू हुआ है तब से जंग में कई मोड़ देखे गए। जंग के शुरुआती दौर में ऐसा लगने लगा था कि अब Netanyahu की फौज Gaza पर कब्जा कर लेगी और Netanyahu की कसम पूरी हो जाएगी, लेकिन जंग जैसे जैसे आगे बढ़ी उसमें नए नए पड़ाव आते गए और अब ऐसा हो गया है कि इसराइल की सेना के लिए ये जंग एक बड़ी चुनौती हो गई है, क्योंकि जिस तरह से Hamas और उसके प्रतिरोधी गुट मिलकर I D F के नाक में दम किए हुए हैं, उससे एक बात साफ है कि जंग की दिशा बदल सकती है। इसराइल चुन चुन कर Hamas के कमांडर्स और लीडर्स को मार रहा है। इसके जवाब में Hamas और प्रतिरोधी गुट इसराइल पर भयंकर तरीके से हमलावर है। लेबनान का Hezbollah आए दिन I D F और उत्तरी इसराइल पर हमलावर है। साथ ही Gaza के जिस इलाके में इजरायली सेना आगे बढ़ चुकी है, Hamas के प्रतिरोधी गुटों की वजह से उसे वापस वहीं आकर फिर से लड़ाई करना पड़ रहा है। और फिलिस्तीनी प्रतिरोध ने Gaza पट्टी में इजरायली कब्जे वाली सेना के खिलाफ लड़ाई और घात लगाकर हमले करना जारी रखा है। इसी कड़ी में फिलिस्तीनी प्रतिरोध सेनानियों ने Gaza पट्टी में इजरायली कब्जे वाले बलों द्वारा कब्जा किए गए ठिकानों पर एक और हमला किया। Hamas के al qassam brigade ने Gaza और रफा से लगे शहर al zaytoun में इजरायली बलों पर जबरदस्त हमला किया। यह हमला इतना घातक था कि इसमें करीब बारह सैनिक घायल हो गए और एक सैनिक की जान चली गई। इस बात की पुष्टि खुद इजरायली रेडियो ने की है, जिसने बयान जारी कर इस बारे में जानकारी दी है। इसके साथ ही al qassam brigade ने भी अपने टेलीग्राम चैनल पर इस हमले के बारे में जानकारी दी। al qassam brigade ने घोषणा की है कि उसने Gaza शहर में al zaytoun पड़ोस के दक्षिण में घुसपैठ करने वाले दुश्मन बलों के साथ भीषण संघर्ष में लगे हुए थे, जिससे उनके बीच कई लोग मारे गए और घायल हुए। घायलों को निकालने के लिए एक यासूर हेलीकॉप्टर उतारा गया। एक रिपोर्ट के मुताबिक जंग में घायल हुए सैनिकों को बेरशेबा, तेल अवीव और कब्जे वाले यरूशलेम के अस्पतालों में ले जाने के लिए कथित तौर पर पांच हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल किया गया है। इसके साथ ही इस्लामिक जिहाद मूवमेंट की सैन्य शाखा अल कुद्स brigade ने भी जैतून पड़ोसी देश के दक्षिणी हिस्से में इजरायली बलों के साथ भीषण झड़पों में शामिल होने की सूचना दी, जिसमें उन्होंने इजरायली बलों पर मोर्टार के गोले से निशाना बनाया। वहीं al qassam brigade ने कहा कि उन्होंने रफा के तेल अल सुल्तान पड़ोस में कमाल अदवान स्कूल के अंदर तैनात एक इजरायली बल को एंटी पर्सनल शेल से निशाना बनाया।
उनके साथ नजदीकी मुठभेड़ की और हताहत हुए। इसके साथ ही brigade ने कहा कि उन्होंने उसी पड़ोस में एक सौ पाँच अल यासीन गोले और एक टेंडम शेल के साथ चार इजरायली मरकबा टैंकों को भी निशाना बनाया।